बोरिवली पश्रिम गुराई डंपिंग राउंड में एक महिंद्रा बुलिरो जीब के साथ कुल 12,24,000 रुपे का माल जब्त कर बेवंदी के रहने वाली दो लोगों को गिरफतार कर लिया है उसमें से एक अभी भी फरार है गुजरात से मुंबई आने में कितने ही चेक पोस्ट है जहां तैनात सुरक्षा कर्मी पुलस विभाग और ट्रैफिक पुलस क्या सोते रहते हैं ऐसे सवाल खड़े हो रहे हैं यह तो साफ है कि बिना लेंदेन किये इतना बड़ा कारोबार कानून की आखों में धूल जोकता नजर आ रहा है मुंबई में प्रतिबंधित गुछ का बिकता है और लोग हरिदे भी है फिलाल लोगों की सिहत से खिलवार करने वाले सकारोबार परंकुष लगाने के लिए सरकार को कुछ और सोचने की जरूरत है बोरिवली पश्रिम के मेजबी कॉलोनी पुलस ने इस नरिक्षिक सूरिकान पवारनी गुराई डंपिंग ग्राउंड के पीछे पुलिसिया जाल बेचाकर महिंद्रा बुलेरू जीब क्रमांक को रोका और तलाशी ली तो टैंपो में प्रतिबंधित गुछ का और तंबाकु बरामत हुआ है जिसमें विमल पान मसाला के नाकन आठ लाख पचास जार रोपी बताई जा रहा है कि किसी को बेचने के लिए यहां माल सप्लाई किया चा रहा था मामले में नामक जहा नामक भंगार वाला फरार बताय जा रहा है एमेजबी कॉलोनी पुलस ने गुनाहा रजिस्टर्ट ग्रमांक 613 बटा एक हजार तेवीस में 29 वर्षिय टेंपो चालक रागवेंद्र शिव दुलारे और 19 वर्षिय सौरभ गुपता को गिरफ्तार कर लिया मुंबई से रोईजायसवाल की रिपोर्ट इंस्पेक्टर कुडार गर्मेजबी पॉलिटेशन तेवीस नौहेंबर को एमेजबी पॉलिटेशन के डिटेक्शन ओफिसर एपियाई पवार उनका स्टाफ पुलिस हावलदार सिंदे पुलिस हावलदार खोड पुलिस कोंचेबल साओली यह जो मॉर्निंग में जभी प जंबिंग राउन यहां बुड को गुटका और तंबाकु जिसको बंबे में बैन है वो आने वाला है तो उन्होंनेवाद ट्राइप लगाया तो उन्हें एक टैमपो मिल अपो की उन्होंने जभी चेकिंग की तो उन्हें उसमें आठ गोनी मिल मिमल पान-मसाला और दोगं प्राइज है लगबन चार लाक और जो उन्हें टैंपो बरामत किया है और टैंपो की कोश्ट है एट लाक तो ऐसे बारा लाक की एक उन्होंने जब्त की है और दो आरुपी को आइडिश किया है यह आरुपी जो है वह वापी गुजरत से यह माल लेकर आये है और वह यहां बंबे में विवंडी साकीना का एमाइडिसी और जगह पर बेचने वाले थे दोनों को हमने एडिश किया है वो पॉलिस कश्टडी में है और आगे की जो भी इंक्वारी करके हम आगे इसमें जितने भी आरुपी इन्वाल है उन्हें हम सब को एडिश कर लेंगे कि अर शीओलों है बिचलों है